लो एब्रिवन वैलकम तो अस्पारेंट दिन सीवी सर्वसीज वहार योल आप सब की प्रिपेशन कैसी चल रही है येस्टड़े बीपीएसी से रिलेटेड हमने एक नॉटिफिकेशन वीडियो अप्लोड किया है आप सभी उस वीडियो को जरूर देख लें बहुत सारे आप सभी चैनल पर फॉलो करते रही है विजिट करते रही है आपका अगर फॉर्म जो है वो करेक्ली फिल अप हुआ है और आपकी कोई मिस्टेक नहीं है उस रिलेटेड अपने अपने डेटों बहुत अच्छे से फिल कियो और अप अलिजिवल है तो आप जो है तुरंत को इमेल कीजिए जो इमेल आइडी वहां पर मेंशन है तो आपका फॉर्म एप्लिकेशन फॉर्म जो है वो डिस्क्वालिफाइड ना हो तो आज की सूपर टेस सीरीज में हम पेपर वन से रिलेटेड मॉस्ट इंपॉर्टेंट कॉस्टेंस प्राक्टेस करेंगे यह सभी क कोश्टन बीपी एसी पब्लिक सैनेटरी वेस्स मैनेजमेंट ओफिसर एक्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है इस साथ में 67 बीपी एसी और सीडिपो के एक्जाम के लिए जो कैंडिडेट्स प्राक्टेस कर रहे हैं वह इस टेस सीरीज को ज़रूर देखिए विकोज यहां सूपर टेस सीरीज को देखना और प्राक्टेस करना बहुत ज़रूरी है अगर आपको इस एक्जाम को क्रैक करना है विकोज जितना ज्यादा आप अब्जेक्टिव कोशिन की प्राक्टेस करेंगे उतना अच्छा आप एक्जाम में परफॉर्म कर सकेंगी ठीवरी सीरीज देना है सेम प्राक्टिस करनी है सो दाट आपका स्कोर अच्छा बन सकेंगे और आप एक्जाम को इसली क्रैक कर सकेंगे जो भी गेम है पूरा वो इस एक्जाम का ही है जो आपका अब्जेक्टिव एक्जाम है तो आप अच्छा प्रैक्टिस कीजिए और अपने डाउट क साथ के साथ comment section या फिर email ID या फिर आप Instagram के तुरू हम से put up कर सकते हैं कुछ candidates की लगतार curious आ रहे हैं कि मैं paper 1 में history quality आएगा कि नहीं आएगा तो जो हम आपको super test series provide कर रहे हैं यह BPSC exam के syllabus के according ही है यही pattern exam में रहेगा जैसे question हम provide कर रहे है history के जो current affairs related है बस वही question आएगे theoretical part history quality नहीं आएगा यह कहीं पर नहीं mention के आपके syllabus में इसलिए यहाँ पर जो syllabus में mention किया है उसकी according ही आपका paper आएगा जैसे हम आपको super test series provide कर रहे हैं तो आप किसी other channel की या कहीं की बाते सुनकर अपनी preparation को खराम मत कीजिए हम जो आपको पढ़ा रहे हैं यहाँ पर आप वही focus हो के practice कीजिए All the best to all of you सभी question को अच्छे से ध्यान से read कीजिएगा और उसके बाद अपना comment section में answer provide करती रहेगा और score भी आपको mention करना बहुत जरूरी है Question number one is NTPC BART Super Thermal Power Project was integrated by Bihar CM Nitish Kumar to set up three units of how much Megavote NTPC BART Super Thermal Power Project का उद्गाटन Bihar के CM Nitish Kumar जी ने Megavote की तीन इकायों की स्थापना के लिए किया है वो कितने Megavote की है Option है A. 650 Megavote, B. 675 Megavote, C. 660 Megavote and D. 700 Megavote E. None of the above, more than one of the above So try to give your answer, सभी अपना answer दीजे, comment section में Answer is C. Option 660 Megavote तो जो यह Unit 1 है, यह Stage 1 of NTPC BART Thermal Power Project को अभी इनोग्रेट किया गया है By the CM, पिहार के जो CM है, उन्होंने इसको इनोग्रेट किया है और यह भी पूछ सकते हैं कि इसका इनोग्रेशन किसके द्वारा किया गया है और साथ में जो Second Unit का production है, वो 2022 में शुरू होगा और जो Third Unit है उसको production 2023 में स्टार्ट होगा तो यह तीनोग टागेट्स यहर आपको याद रखने हैं और साथ में यह Megavote याद रखने है कि कितने Megavote का यह Unit जो है, यह Setup किया गया Question No.2 is, as recently in the news, electricity generation at incinerators will soon become closer in carbon intensity to coal and gas than to wind and solar This is because of which of the following, जैसा कि हाल में खबरों में हैं, भस्मक से बिजली उत्पादन, जल्द ही हवा और सोर की तुलना में कोईले और गैस के लिए कार्बन की तिवर्ता के करीब हो जाएगा, यह किसका कारण है Option से आपके A, decreasing proportion of hard to recycle plastic waste sent to incineration आप सभी ध्यान से option को पढ़ियेगा B is, due to increasing quantities of the waste sent to incineration will emit more toxin and pollutant that harm the local air quality C is, it will decrease the carbon impact of incineration D, incineration makes a more significant positive contribution to the local air quality than the landfill E, none of the above, more than one of the above So try to give your answer, सभी अपना answer comment section में दीजिए Answer is B option, तो यहाँ पर B option correct है Other statement गलत है, देख लेते हैं क्या गलत है तो इसमें जो first statement है, इसमें increasing proportion आएगा hard to recycle plastic waste sent to incineration C statement में, it will increase the carbon impact of incineration तो जो electricity generation हुआ है, incineration का इसे increase होगा, जो carbon impact है, incineration का decrease रही होगा D statement में देख लेते हैं, D statement में जो incineration है यह significant negative contribution करेंगे local air quality than the landfill तो जो भस्मी करन landfill है, उसकी तुला में जो स्थानिय वायू गुणवत्तदा है उसमें अधिक महत्रण सकरात्मक की जगा नकरात्मक योगदान देता है तो यह जो है recently अभी news में था तो इस से related paper 1 में question आ सकता है यह बहुत important question है, अगर आपको कुछ भी doubt रहता है इस से related आप comment section में हमसे पूछ सकते है Question number 30, what are the key findings of the third part of IPCC 6th assessment report released recently हाली में जारी IPCC 6th मुल्यांकन report के तीसरे भाग के मुख्या निसकर्ष क्या है options है, in 2019 global net anthropogenic greenhouse gas emission were at 59 giga tons of carbon dioxide equivalent 2019 में वैश्विक शुद मानव जनित greenhouse gas उत्सरजन 59 giga watt ton carbon dioxide समक्षक पर था B option है, the IPCC find that it is likely that warming will exceed 1.5 degree Celsius in this century thereby failing the Paris Agreement mandate C option है, carbon inequality remain pervasive as ever with least developed country emitting only 3.3% of global emission in 2019 तो carbon असमानता हमेशा की तरह व्यापक बनी हुई है, जिसमें 2019 में वैश्विक उत्सरजन का केवल 3.3% कम विक्सित देशों का उत्सरजन होता है E option is, to achieve the C1 pathway, global greenhouse gas emission must fall by 43% by 2030 C1 mark को प्राप्त करने के लिए वैश्वे greenhouse gas उत्सरजन में 2030 तक तरताली परतीशत की कमी होनी चाहिए E, none of the above, more than one of the above तो इस question की सभी statement बहुत important है, ध्यान से आप रीड करियो, फिर अपना आंसर दीजे, comment section में Answer is, E option more than one of the above तो इसमें सभी statements जो हैं, वो correct हैं, as it is, आप इसको ध्यान रखेगा सभी को IPCC की full form भी याद रखनी है, exam के लिए, inter-governmental panel on climate change तो इसकी जो 6th assessment report रिलीज हुई है, उसके accordingly इस सब डाटा हमने प्रोवाइड की है, ये exam के लिए बहुत ज़रूरी है, तो जो पैरिस समझोता हुआ था, वो विफल रहा था, वो success नहीं हुआ था, तो उसमें IPCC ने ये पाया था कि जो इस सदी में जो warming होगी, वो 1.5 degree Celsius से How many places of Bihar selected for the educational tourism by the University Grant Commission out of total 100 places identify, UGC द्वारा चिनहित कुल 100 स्थानों में से Bihar के कितने स्थानों को sectionic praten के लिए चुना गया है, options are A.4, B.5, C.3 and D.10, E.9 of the above, more than one of the above, तो आप सभी answer दीजे, comment section में, answer है इसका B. option 5, तो आपको 5 places जयाद रखनी है, बिहार की जो इसमें select की गई है, वो है सासाराम, राजगीर, बोध गया, नलंदा एन, विशाली, तो जो National Education Policy 2020 है, उसके accordingly, जो educational tourism है, इसको include किया जाता है, activity education के अंदर, तो जिससे की strengthen करना होता है, जो भी spirit है, education tourism की, किसके अधार पर, एक भारस, रेश भारस, कीम के अधार पर, तो उसके लिए, 100 places को इंडिया में से identify किया गया है, जिसमें से 5 जो है, वो बिहार की places है, 550 KL Ethanol Plant is set up recently in which district को बिहार, 550 KL Ethanol Plant हाली में बिहार के किस जिले में स्थापित किया गया है, options are, A. सहरसा, B. रोतास, C. सुपोल, D. पतना, and E. none of the above, more than one of the above, so try to give your answer, सब भी अपना answer दीजिए, answer is, C. option, सुपोल, तो सुपोल इसका correct answer है, जो O.P. जिंदल group of companies है, उन्होंने ethanol plants को set up किया है, सुपोल के अंदर, और इससे investment और employment दोनों increase होगी, सुपोल में तो होगी, साथ के साथ, जो surrounding district है, सुपोल के आसपस, वहाँ पर भी ये increase होगी, question number six is, recent program of Bihar, name as, सुनन्दनी, is related with which of the following, हाली में, Bihar के सुनन्दनी नाम के कारेकरम का संबंध किस्से है, options are, A. improving the education level of अंगनवाडी workers, and enable them to get online education, आंगनवाडी कारे करता हो के, सिक्षा स्थर में सुधार करना और उन्हें online सिक्षा प्राप्ट करने में सक्षम बनाना, B. improving the education level of schooling children up to 15 years, C. to provide the early childhood care to maternal parents, D. all of the above, E. none of the above, more than one of the above, So try to give your answer, सभी question English इंदी दोनों medium students के लिए यहाँ पर प्रोवाड के जाते हैं, तो आप सभी equally यहाँ से benefit लीजिए, Answer is A option, तो जो यह सुनंदनी स्कीम है, यह बिहार की स्कीम है, और यहाँ पर improve किया जाएगा जो education level है अंगनवाडी वरकर्स का, और उनको online education भी प्रोवाड की जाएगी, तो इसमें जो अंगनवाडी वरकर्स हैं, उनको छे महीने के लिए training प्रोवाड की जाएगी, और उन्हें एक certificate course करा जाएगा, ECCE के तहत, यानि कि early childhood care and education के लिए, और उनको साथ में एक साल का diploma course भी इसमें प्रोवाड की जाएगा, तो ये स्कीम भी एक्जाम के लिए बहुत important है, Question No.7 is, On the recommendation of 15th Finance Commission Report for 2021-26 period, the share of state in the divisible pool of Central Texas to be how much percentage? 2021-26 की अबदी के लिए, पंदरवे वित्य आयोक की रिपोर्ट की सिफारिश पर, केंद्रे करों के विभाजे पुल में राज्यों का हिस्सा कितना पर्तिशत होगा? आपके options हैं, A 40%, B 42%, C 43% and D 41%. E none of the above, more than one of the above. So try to give your answers, अभी अपना answer दीजिए. Answer is, D option 41%. तो ये 1 point कम है, previous year जो recommendation थी, 14th Finance Commission की, 2015 से 20 तक, उन्होंने recommend किया था, 42% share. और 2000, जो अभी recent 2021 से 2026 की report है, 15th Finance Commission की, इसमें 41% है. जो आपको याद रखना है, economics के question भी आपकी exam में आएंगी, इसलिए जो भी important question रहते हैं, हम सब यहाँ पर schemes के तुरू, और सारा data आपको budget survey के तुरू, यहाँ पर provide कर रहे हैं, continuous गे आप देखते रहे हैं. Question number 80 is, As per the Bihar State Ethanol Production Promotion Policy, Bihar aim to produce around how much liter of ethanol every year. Bihar राज्ये, ethanol उत्पादन, सन्वर्धन, निती के अनुसार, Bihar का लक्षे, हर साल लगबग कितना लिटर इथनोल का उत्पादन करना हैं, तो question को ध्यान से read करिए, option है आपके, A 50 करोर, B 100 करोर, C 1200 करोर, and D 1600 करोर, E none of the above, more than one of the above, so try to give your answers, अभी अपना answer दीजे, comment section में, answer is, A option 50 करोर, तो इस scheme के accordingly, aim है बिहाग गर्वर्मेंट का, कि 50 करोर के आसपास, ethanol को produce करना है, हर साल, और जो ये policy है, ये directly ethanol को produce करती है, किस से, मेज से, मुलासिस, या फिर जो ब्रोकन टूटे वे राइस होते है, या फिर जो रोटन सड़ागला, जो ग्रेंस होता है, उसके थू, और आपको ये भी याद रखने कि, बिहार जो है, वो फिफ्ट रैंक पे है, for the ethanol producing state in India, तो बिहार का नंबर जो है, अराउंड ethanol production करना है, 50 करोण, पिर नंबर नाइन्थ इस, what is cut last express, recently in the news, हाली में खबरों में रहा, cut last express क्या है, ओप्शन्स आर, A. Multinational Military Exercise of Bangladesh and India, ओप्शनीज, Multinational Military Exercise of Indian Navy, Indian Ocean, C. Multinational Military Exercise of Russia, D. Military Exercise of India and Kajakistan, E. None of the above, more than one of the above, so try to give your answer, इस तरह के question भी exam में आएंगे, science and tax related, सभी अपना answer दीजिए, answer is B option, तो cut last express, एक Multinational Military Exercise है, Indian Navy की Indian Ocean के अंदर, question number 10, who is appointed as a new chief economic advisor of India, भारत के नई मुखे आर्थिक सलाकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, options are, A. K. V. सुब्रमन्यम, B. T. S. तिरपुती, C. उर्जित पतेल, and D. Ananta Nageshwaran, E. Option is none of the above, more than one of the above, so try to give your answer, अपना answer दीजिए, comment section में, answer is D. option, तो इसका right answer है, question number 11 is, consider the following statements, निमिलिकित कत्नों पर विचार करें, 1. Water has more specific heat than air, पानी में हवा की तुल्ला में अधिक विशिष्ट उश्मा होती है, 2. Water expands when it warms at all temperature, पानी सभी तापमानों पर गरम होने पर फैलता है, 3. Water contract as it cools at all temperature, पानी सभी तापमानों पर ठंडा होने पर सिकुडता है, select the correct code from the given below, आपके option है, A. one only, B. two only, C. one and two only, and D. one and three only, E. none of the above, more than one of the above, so try to give you an answer, अपना answer दीजे, comment section में, answer is A option, तो यहाँ पर सिरफ first treatment सही है, water जो है, उसकी more specific heat होती है, than the air, air से जादा होती है, specific heat जो है, जिसको विशीश टुश्मा बोला जाता है, लेकिन पानी जो है, वो एक्सपेंड तो करता है, जब उसको वर्म करते हैं, लेकिन सभी temperature पे नहीं करता है, इसलिए गलत हो जाएगा, third statement भी गलत है, because water contract तो करता है, जब उसको कोल करते हैं, लेकिन ये सभी temperature पे नहीं करता है, एक specific temperature पे ये process अकर होती है, तो इसलिए only one statement सही है, question number 12, which among the following statements are incorrect, related with the service sector of India, मिलकित में से कौन सा कथन, भारत के सेवाक्षेतर से सम्बंदित गलत है, options है, services account for more than half of Indian economy, and was most impacted by the COVID-19 related restriction, भारती अर्थ विवस्था के आदे से अधिक के लिए, सेवाएं खाते हैं, और COVID-19 सम्बंदिक प्रती बंदों से सबसे अधिक प्रभावित थे, B option is, services sector first contracted by 8.4% in 2020-21, and it is estimated to grow by 8.2% in 2021-22, सेवाक्षेतर पहले 2020-21 में 8.4% अनुबंदित था, और इसके 2021-22 में 8.2% बढ़ने का अनुमान है, C option is, both the finance और real estate and public administration segments, are now well above the pre-COVID level, वित्य और real estate और लोग परशाशन, दोनों खंड अब पुर्व COVID स्तरों से काफी उपर हैं, D option is, all of the above, E, none of the above, more than one of the above, तो try to give your answer, सभी अपना answer comment section में दीजिए, answer is, E option, none of the above, तो यहाँ पर सभी statement सही हैं, गलत नहीं है, कोई भी statement, इसलिए answer हो जाएगा, none of the above, because question में incorrect पुच्छा था, question number 13 is, air bubble is the term coined during the COVID-19 times, it refers to which of the following, options are, A, transport and people connectivity between specific reason in the world, दुनिया में विशीख, शेत्रों के बीच, परिवहन और लोगों की connectivity, B, it do not included those reasons where COVID-19 has been contained to similar level, C, as new avatar of Wandae Bharat mission, launched by the government of India, D, all of the above, E, none of the above, more than one of the above, so try to give your answer, सभी अपना answer दीजिए, answer is A, option, तो air bubble किसे related है, transport and people connectivity between the specific reason in the world, question number 14, on which occasion or date, catch the rain campaign launched by the Prime Minister Modi, in both ruler and urban areas of India, पर्धान मंत्री Modi द्वारा, ग्रामीन और शेहरी दोनों क्षेत्रों में, किस अफसर या तारिक को, catch the rain campaign को शुरू किया गया था, options हैं, A, 22nd March, B, 5th June, C, 22nd April, D, 2nd February, and E, none of the above, more than one of the above, So, try to give your answer, अपना answer दीजिए, answer है, A, option, 22nd March, 22nd March को, World Water Day celebrate किया जाता है, तो, under the जल शक्ती अभियान, Prime Minister of India ने, catch the rain campaign को, launch किया गया था, तो, इसकी date भी याद रखनी है, और ये campaign किस से related है, ये भी आपको याद रखना है, ये, Water Conservations related है, कालोरिक effect is related with which of the following, हाली में खबरों में, इलास्टो कालोरिक प्रभाव निमलेखित में से, किस कतन से संबन दीथ है, ओप्शन्स आर, A, Aerodynamics, B, Wind Energy, C, Nuclear Energy, and D, Cooling, E, None of the above, more than one of the above, So, try to give your answer, अपना answer दीजिए, कमेंट सेक्षन में, answer is, D, Option, Cooling, तो, Elastro Caloric जो होता है, जब rubber band को twist या, untwist के जाता है, तो यह cooling effect प्रोडूस करता है, जिसको Elastro Caloric बोला जाता है, Option No. 16 is, Consider the following statements about, राष्ट्रे युवा सशक्तिकरन कार्यकरम, 1 is, RYSK scheme is the flagship central sponsored scheme, of Ministry of Youth Affairs and Sports, 2 is, the youth in the age group of 15 to 29 years is included, 3 RYSK scheme program, includes, skilling and land holding, आत्मिरबर भारत, combating COVID-19, mass awakening and action campaign, establishing disaster risk reduction, and preparedness team, and youth let fit India movement, तो यह सभी statements को आप ध्यान रखिए, इसमें से आपको incorrect statement चूज करने हैं, आपके options हैं, A, one only, B, two only, C, three only, and D, one and three only, E, none of the above, more than one of the above, so try to give you an answer, अपना answer comment section में mention कीजिए, answer है, A option, तो यहाँ पर A statement गलत है, तो राश्ट्रे युवा सशक्तिकरण कारेकरण में एक central sector scheme है, जो Ministry of Youth Affairs and Sports के अंडर आती है, आदर स्टेट्मेंट करेक्ट है, इस लिमिट जो है, वो 15 से 29 वर्ष की आयू वर्के युवा के लिए है, और जो यह योजना है, इसमें कोशल और भूमी धारन जो आत्निरभर भारत है, और COVID-19 का मुकाबला, और साथ में जो जन जागरिती, या फिर कारवाई अभ्यान आपदा जोखिम और अदर जो टीमें है, उनकी स्थापना या फिर युवा ने तरतुर फिट इंडिया अंदोलन को भी शामिल किया गया है, तो यह सारे स्कीम के अंडर मैंशन किया है, स्टेट्य नुम्बर 17, तो यह फर्स नुम्बर पर आती है पूरे वर्ल में, और स्टेट्य नुम्बर पर स्टेट्य ओफ इक्वालिटी जो कि 216 फूट है, फिर एंड हिस्ट्री आर्ट इन कल्चर से रिलेटेड इसी तरह के करन्ट अफियर में जो डील कर रहे है, कोश्चिन वही आपके एक्जाम में आ सकते हैं, कि यह कोश्चन था, कोश्चन नुम्बर 17 यह बहुत इंपोर्टन है, खाली में आशियान, आक्षे उर्जा पर भारत का उच सरे सम्मेलन वास्ता में किस देश में आयोजित क्या गया था, आप्शन था, थाइलेंड, बी सिंगापूर, इंडोनेशिया, इंडी फिलिपिन, इन अन अफ दे अबब, more than one अफ दे अबब, आपना अंसर कमेंट सेक्षिन में दीजिए, आंसर इस, सी ओप्शन इंडोनेशिया, तो जो मिनिस्ट्री ओफ न्यू और रिनेबल एनरजी है, और साथ में मिनिस्ट्री ओफ एक्स्टरनल अफेर ओफ गर्मेंट ओफ इंडिया है, इसकी तीम भी आपको याद अपनी है, इस कॉन्फरेंस की थीम है, एक्सपिरियन्स अंड इनोवेशन फोर इंटेग्रेटिर रिनेबल मार्केट्स, कॉनसी स्टेट्मेंट सही नहीं है, पन्च अम्रिट के लिए, ऑप्शन से आपके, A. इंडिया विल रिच इट्स नोन फोजिल अनर्जी कैपेसिटी तू 500 गीगवोर्ट बाइट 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 दोजार तीस तक अपनी गैर जिवाश्म उर्जा शमता 500 गीगवोर्ट तक पहुंचा जाएगा, B. ऑप्शन E. बाइट अपनी अर्थ वेवस्ता की कार्बन तिवर्टा को पंताली प्रतीशत से कम कर देगा, C. बाइट अपनी इंडिया विल अचीव दा टार्गेट ओफ नेट जीरो, वर्ज दोजार सत्तर तक भारत नेट जीरो की लक्षा को प्राप कर लेगा, D. ऑप्शन E. इंडिया विल रिड्यूस दा टोटल प्रोजेक्टेट कार्बन अमिशन बाइट वन बिलियन टन फ्रोम नाओ ओनवर्ट तिल टूथाजन थर्टीश बारत अब दोजार तीस तक कुल अनुमानेट कार्बन उसर्जन में एक अरब तन की कमी करेगा, E is none of the above, more than one of the above, so try to give your answer, सभी important statement है, आप ध्यान से पढ़िए और अपना answer दीजे, कमेंट सेक्शन में, answer is E option none of the above, तो answer हो जाएगा none of the above, incorrect पुछा तो सभी statement correct है, तो पंच अमरित की पांच जो statements है वो ध्यान रखने एक्जाम के लिए, सबसे पहले जो statement है कि इंडिया जो है, रीच करेगा non fossil energy capacity को 500 gigawatt by 2030 तक, तो 500 gigawatt 2030 तक non fossil energy capacity, दूसरा जो point याद रखने हैं वो है कि इंडिया meet करेगा 50% of energy requirement from the renewable energy by 2030, तो 2030 तक 50% energy requirement जो है वो renewable energy से इंडिया meet करेगा, तीसरा जो इसका target है वो है कि इंडिया reduce करेगा, मतलब कम करेगा जो total projected carbon emission है by 1 billion ton, from now onwards till 2030, तो 2030 तक 1 billion ton जो carbon emission है projected उसको कम करेगा, fourth point is by 2030, इंडिया will reduce the carbon intensity of its economy by less than 45%, तो 2030 तक इंडिया जो है reduce करेगा, कम करेगा जो carbon intensity है economy की by less than 45%, fifth point है by the year 2070, इंडिया achieve करेगा target of net zero, तो target of net zero का कब तक अचीब करने हैं, 2070 तक, 2017 तक, question number 20, the wildlife protection act of India 1972, provide the legal protection to many marine animals, how many major marine protected areas covering the coastal areas are there in India, have been notified under the wildlife protection act of 1972, तो भारते वन्य जीव संरक्षिक अधिनियम 1972, कई समुंदरी जानवरों को कानूनी सुरक्षा परदान करता है, भारत में 30 एक शेत्रों को कवर करने वाले, कितने प्रमुख समुंदरी संरक्षिक शेत्रे हैं, जिने वन्य जीव संरक्षिक अधिनियम 1972 के तहट अधिव सूचित किया गया है, ओप्षिन हैं, A 19, B 25, C 31, D 47, E none of the above, more than one of the above, सभी इस को ध्यान से पढ़िए और अपना आंसर दीजिए, आंसर इस, C ओप्षिन 31, तो वाले प्रोटेक्शन एक्ट 1972 प्रोवाइड करता है, लीगल प्रोटेक्शन सभी जो मैरीन अनिमल्स हैं उनके लिए, और यहाँ पर टोटल 31 मेजर मैरीन प्रोटेक्टिवड एरियाज हैं इंडिया में, जो कवर करते हैं कोस्टल एरियाज को, और जिनको नोटिफाई किया गया है वाले प्रोटेक्शन एक 1972 के तहर्ट, प्रधान मंत्री मत्से संपदा योजना इस फ्लाग्शिप स्कीम फोर्कॉस्ट एं सस्टेनेबल डल्प्मेंट ऑफिश्री सेक्टर इन दे कंट्री एज पार्ट ओफ आत्मिर्बर भारत अभ्यान, प्रधान मंत्री मत्से संपदा योजना आत्मिर्बर भारत अभ्यान के एक भाग के रूप में देश में मत्से पालन क्षेत्र में केंद्रित और सते विकास के लिए एक प्रमुख योजना है या किसका उदेश्य है, Option A is के A. Focus especially on employment generation activities such as seaweed and ornamental fish cultivation. B. Option E. Adopt the cluster or area based approaches and to create the fisheries cluster through backward and forward linkages. C. Enhance the fish production by additional 70 lakh ton and to increase the fisheries export earning 1 lakh crore by 2024-25. D. All of the above. E. None of the above. More than one of the above. So try to give your answer. अपना आंसर जो है comment section में दीजे सभी. Answer is D. Option all of the above. तो यहाँ पर इस योजना से related सभी statement सही है. विशेश रूप से जो रोजगार स्रीजन गतिवीदिया हैं जैसे कि समुंदरी शेवाल या फिर सजावती मचली की खेती पर ध्यान दिया जाएगा. इस स्कीम के accordingly. क्लस्टर या फिर जो क्षेतर अधारिक दिश्टिकों है उनको अपनाए जाए और जो backward या forward linkage है उसके माध्यन से मच्से पालन क्लस्टर बनाए जाए. मचली उतपादन में 70 लाग टन की वृधी करना और 2024-25 तक मच्से निर्यात आय को बढ़ाकर 1 लाग करो को अच्छे से सौल करते रहे हैं सभी कोशन को continuously attempt करते रहे हैं रिवाइस करते रहे हैं को से नमबर 22 एशिया लार्जेस्ट बायो सी एंजी प्लांट गोबर्धन हाज बिन इनोग्रेटेड इन विट सिटी ओफ इंडिया एशिया के सबसे बड़े बायो सी एंजी प्लांट गोबर्धन का उद्गाटन भारत की किस शेहर में किया गया है ओप्शन्स आर A. पत्ना, B. इंदौर, C. पूने, D. कानपूर, E. नन अफ दिया बंग, more than one of the बंग, so try to give you an answer, अपना answer दीजे सभी, answer is B. ओप्शन, इंदौर, MP. तो यह आपको याद रखने हैं, इस तरह के question भी exam में आएंगे. Question number 23, which of the following statement is our correct about the purple revolution? बैंगनी करांती के बारे में निमलकित में से कौन सा कथन सही है? Options are A. Largest dairy development program and a landmark project of India's national dairy development program. सबसे बड़ा dairy विकास कारेकरम और भारत की राश्रे dairy विकास बोर्ड की एक एतिहासिक परियोचना. B. Support India's aromatic crop based agro economy by reducing the import of aromatic oil and increasing the home grain varieties. C. Option is Increased agriculture production, क्रिशी उत्पादन में व्रिधी. D. Increased in the production of ag as well as poultry production. E. None of the above, more than one of the above. So try to give your answer, अपको correct statement mention करनी है. Answer is B. Option. तो यहाँ पर B statement सही है related with the purple revolution. तो इसमें support किया जाएगा इंडिया के जो aromatic crop based agro economy है उसको कैसे? By reducing the import of aromatic oil. तो इसमें import को कम किया जाएगा और जो homegrown varieties हैं उनको जादा बढ़ा है जाएगा, increase किया जाएगा. Question number 24. Recently in the news, इंडिया's biggest artificial reservoir comes up in which state of इंडिया? हाली में खबरों में भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम जल्याश्य भारत के किस राजय में बना है? Options are A. केरला, B. तेलंगाना, C. आंदरपदेश, D. करनाटका, E. none of the above, more than one of the above. So try to give your answer, अपना answer दीजे comment section में. Answer is B. Option. तेलंगाना. इंडिया का biggest artificial reservoir है, वो कौन है? मल्लाना सागर. तो यह कहां पर है? तेलंगाना में है. Option. 25. Which city is declared as the most congested city in the world on the TomTom Traffic Index ranking 2021? TomTom Traffic Index ranking 2021 में कि शेहर को दुनिया का सबसे भीड़बार वाला शेहर गोशित किया गया है? Options are A. डाली, B. इस्तानबूल, C. लेउन, D. मैलबॉन, E. none of the above, more than one of the above. So try to give your answer, अपना answer दीजे comment section में. Answer is B. ओप्शन इस्तानबूल. तो इस्तानबूल, Turkey जो है, declare कि जो most congested city है, यह world की as per the ranking, जबकि most को जो है, वो second number पर आता है. Question number 26. Which of the following statement is a note correct regarding the Bihar साथ निश्यय योजना पार्ट 2? Bihar साथ निश्यय योजना भाग दो के संबन्द में निमिलकित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो आपको note correct बताना है. Options are A. साथ निश्यय योजना पार्ट 2 is the vision document of state government plan for the development in the state for the next 5 year. साथ निश्यय योजना भाग 2 राज्यय सरकार की अगले 5 वर्षों के लिए राज्यय में विकास की योजना का vision दस्तावेच है. B. बिहार स्टेट गवर्मेंट will focus on providing the employment opportunity to the youth. बिहार राज्यय युवा को रोजगार के अफसर प्रदान करने पर ध्यान देगी. C. बिहार स्टेट गवर्मेंट नेमली बिहार स्टूदेट क्रेट कार योजना भाग 2 राज्यय सरकार अर्थात बिहार शात्र क्रेट कार योजना को अगले 5 वर्षों में आगे बढ़ाया चाहेगा. D. स्टेट गवर्मेंट विल प्रोजेक्ट और माक्सिमम 15 लाग इंट्रेस्ट फ्री लोन तो वुमें वूस्टार इंटर्प्राइज राज्य सरकार प्रयोजना की लागत का 50 परतीशत अधिक्तम रुपे 15 लाग अपने उदम में शुरू करने वाली महिलाओं को ब्याज म तुरिन देगी यहां पर D. स्टेटमेंट गलत है देखते क्या गलत है तो जो स्टेट गवर्मेंट है वो 50% कोस्टो प्रोजेक्ट और माक्सिमम 5 लाग रुपे प्रोवाल करेगी इंटरस्ट फ्री लोन जो है वूमेंस को जो स्टार्ट करना चाते हैं अपनी अंटरप्र तो यह गलत हो जाएगा आधा स्टेटमेंट करेक्ट है साथ निश्चे पार्ट तू स्की सेवन पॉइंट आपको याद रखने हैं जो इसके सेवन पॉइंट से फर्स्ट है इंप्लोइमेंट और स्किल डेल्पेंट प्रोवाइड करेगा यूथ को सेकिंड है एडुकेश साइवन विजन जो है वो आपको याद रखने हैं इस डोकुमेंट के यह बहुत इंपोर्नेंट है एक्जाम के लिए कोशे नमबर 27 रिसेंटली बिहार गवर्मेंट लेड बाई दा चीफ मिनिस्टर नितिश कुमार हैज लॉंच्ट बाल हिर्दे योजना विच विल प्रोवाइड दा फ्री ट्रीट्मेंट टू चिल्डरन सफ्रिंग फॉम विच उफ दा फोलेंग हाली में मुख्य मंत्री नितिश कुमार के नितित्र वाली बिहार सरकार ने बाल हिर्दे योजना शुरू की है जो किसमे से पीडित बच्चों को मुक्त इलाज प्रदान करेगी ए एंसाफलिटिस के लिए बी डेंगू सी मैडिकल कंडिशन और फोल इन दा हर्ट और वर्टिकलर सैप्टल डिफेक्ट डी पोलियो एंड ए नन अफ दी अबबब मौर देन वन अफ दी अबबब सो चाई टो गीव एर आंसर अपना आंसर मेंशन किजिए आंसर इस सी ओप्शन तो यहाँ पर मैडिकल कंडिशन जो है होल की इन दा हर्ट यानि की वेट्रिकलर सैप्टल डिफेक्ट से रिलेटेड है यह जिसमें बिहार के जो सीम है उन्होंने बाल हिर्दे योजना को लौंच किया गया है इसमें फ्री ट्रिट्मेंट निर्टिश कुमार हाज लौंच बाल हिर्दे योजना सीम फ्लाग डॉप्ट बस क्यारिंग 21 चिल्डरन विद इस कंडिशन अलोंग विद्य गार्जन तू पटना एरपोर्ट तू बी फ्लॉन तू फिट सिटी हाली में मुख्यमंत्री निर्टिश कुमार जी के नितिरत वाली बिहार सरकार ने आल हिर्दे योजना शुरू की है जिसमें मुख्यमंत्री जी ने इस शर्ट के साथ 21 बच्चों को अपने अभी भाबकों के साथ पटना हवाई अड़े पर ले जाने के लिए एक बस को हरी जंडी दिखा कर कहां पर रवाना किया है A. डली B. एहमदाबाद C. लखनाव D. मुंबई E. नन अभी अभी अभाब मोर देन वन अभी अभी अभाब आंसर इस B. एहमदाबाद Question number 19. Which of the following statement is our correct regarding Bihar मुख्यमंत्री बाली का सनातक प्रोचसाहन योजना 2022 के समध में कौन सा कथन सही है तो आपको correct statement बतानी है A. अडर दामुख्यमंत्री बाली का ग्रेजुएशन प्रोचसाहन योजना 2022 अभी अभी अमotz मुक्यमंत्री बालिकर ग्रोघ्ट साहन एंप और वाउन एट मुक्य। यह and । तो ट्राइटो गिव एर आंसर अपने आंसर दीजे सभी कमेंट सेक्शन में आंसर इस ए ओप्षन तो इसके लिए करेक्ट स्टेट्मेंट आपको याद रखनी है जो मुख्यमंत्री बाली का सनातक प्रोचसाहन योजना 2022 है उसके तहत किसी भी विश्य में सनातक उतिंट सभ चात्राओं को पच्चिस पच्चिस हजार रुपे की राशी दी जाएगी को स्टेट्मेंट्स रिगार्डिंग बिहार स्किल्ड अल्पेंट मिशन बिहार कोशल विकास मिशन के संबंध में निमिलिखित कत्नों पर विचार करें वन इस दा एम्प्लोइबिलिटी स्किल ओ अल्पेंट्स इन दा एज ओ फिफ्टीन तो ट्वंटी एट यर्स पंडर से अठाई वर्ष की आयू वर्के सभी उमिद्वारों को रोजगार योगिता कोशल तो इस एज लिमिट फोर से स्ट ओबीच औपीपल इस दिस एपलेटी अस फोलोस से स्ट थरी थरी यर्स ओबी परसुइंग हाईयर एजुकेशन जिनोंने उच्छ सिक्षा प्राप्त करने या फिर वर्तमान में उच्छ सिक्षा प्राप्त करने के बावजूत कम से कम दसवी कक्षा उतिंड की हो फॉर्थ इस कोशल यूवा प्रोग्राम इस पार्ट ओफ वन ओफ द सैवन कमिटमेंट इस नेमली आर्थिक है यूवाओं को बल शुशल यूवा कारेक्रम साथ प्रती बद्धताओं में से एक हिस्सा है इसका नाम है आर्थिक हल यूवाओं को बल तो नीचे दिये गए कत्नों में से आपको इनकरेक्ट गलत कत्थन को चेहन करना है एज वन एंड टू ओं ली अपना आंसर कमेंट सेक्षिन में मैंशन कीजिए आंसर इस स्कीम से रेटेट सभी स्टेटमेंट करेक्ट है आपको याद रखना है कि जो बिहार कुशल विकास मिशन है यह 15-28 वर्ष के आयूवर के सभी उमीदवारों को रोजगार यानि योगिता कोशल परदान करेगा साथ में आपको एज लिमिट याद रखने है कि अनुसूची जाती के लिए कितनी है और उनुसूची जन जाती के लिए कितनी है तो SCST के लिए 33 यह और BC के लिए 31 यह एज लिमिट है तो जो भी उमीदवार एस्पिरेंट्स अपनी higher सिक्षा यानि उच्छ सिक्षा को प्राप्ट कर चुके हैं या फिर उन्हेंने कम से कम दस्वी कक्षा को उतिंड किया है तो उन सबी को इस प्रोग्राम के through employment प्रोवाइड किया जाएगा जिसमें साथ जो प्रती पतिता हैं उसमें से जो एक प्रती पतिता है उसका जो टारगेट है वो आपको याद रखना है आर्थिखल युवाव को बल option no.31 अंडर दा स्व्यम साहित्य भट्ता योजना बिहार गवर्मेंट वुड प्रोवाइड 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 असिस्टेंस उफ हाव मुच रुपी इस गिवन टू इच उन एंप्लोईमेंट यूथ फो तू यूर्स तो फाइंड आ जोब स्व्यम साहित्य भट्ता योजना के तहट बिहार सरकार ने परतेग बेरोजगार युवक को नोकरी खोजने के लिए दो साल के लिए कितने रुपे की वित्य साहित्य प्रदान की है options are a rupi 500 b rupi 1000 c rupi 2500 and d rupi 3000 e none of the above more than one of the above so try to give your answer अपना answer mention कीजिए सभी answer is b option rupi 1000 तो ये आपको याद रखने हैं इस तरह के questions जो scheme से related हम cover कर रहे हैं पूरी super test series में ये सभी important question है experience आप सभी को questions कैसे लग रहे हैं questions का feedback है आप सभी main comment section में जरूर mention कीजिए so that हम सभी को motivation मिले कि आप सब जो है videos को देख रहे हैं और आपको यहाँ से benefit मिल रहा है और जाता से जाद अपने friends और groups को भी share कीजिए उनके भी help वो सके इस channel के through question number 32 मुख्य मंत्री निश्चे स्वयम साहित्य भट्टा योजना वो started on trial basis from 15 September but the scheme was officially launched on which date मुख्य मंत्री निश्चे स्वयम साहित्य भट्टा योजना 15 सितंबर से परिक्षन के अधार पर शुरू की गई थी लेकिन इस योजना को अधिकारिक तोर पर कब launch किया गया था ओप्षोंस आर A 2nd October 2016 B 2nd October 2018 C 2nd October 2020 and D 2nd October 2021 E none of the above more than one of the above so try to give your answer सभी अपना आंसे दीजिए Answer is A option 2nd October 2016 Version No. 33 Bihar government has launched student credit card scheme in the state on 2nd October 2016 In Bihar SCC scheme the state government provides education loan of up to how much rupees to 12th pass student Bihar सरकार ने 2 October 2016 को राज्य में चात्र credit card योजना शुरू की थी Bihar SCC योजना में राज्य सरकार ने आरवी पास चात्रों को कितने रुपे तक का सिक्षा रिन परदान किया है Options are A 1 lakh रूपीज B 2 lakh रूपीज C 3 lakh रूपीज and D 4 lakh रूपीज E none of the above more than one of the above So सब भी अपने answer दीजिए comment section में Answer is D option रूपी 4 lakh तो Bihar government ने student credit card scheme को launch किया Date भी आपको याद रखने है 2 October 2016 को तो इस scheme के तह जो state government है वो education loan प्रोवाइड करती है अप टू 4 lakh रूपीज किन के लिए जो 12th past students है उनके लिए Question number 34 in the budget 2022-23 state government has allocated how much करोड for the Bihar student credit card योजना Budget 2022-23 में राज्य सरकार ने Bihar छात्र credit card योजना के लिए कितना करोड अवंटित किया है A. रूपी 700 करोड B. रूपी 600 करोड C. रूपी 500 करोड D. रूपी 400 करोड E. None of the above more than one of the above So try to give your answer अपना answer दीजिए इस तरह की factual question भी exam भी आएंगे Answer है A. ओप्शन 700 करोड रूपी O. 35 Consider the following statements regarding Bihar, मुख्यमंत्री, अल्प संक्यक, योजगार, रिन योजना इसके लिए जो statements हैं आपको यहाँ पर incorrect statement बताने हैं कौन सी है One is It has been decided to increase the fund of 250 करोड तू 1,000 करोड दिस यर अंडर दा मैनुवर्टी लोन स्कीम So that loan can be given तू मैनुवर्टी योजना है उसके तहस वर्ष धाईसो करोड की राशी को बढ़ा कर एक हजार करोड करने का भी निर्ने लिया गया है ताकि जो अल्प संख्यक युवाए हैं उनको योजगार के लिए कर्च किया जा सके Second is Manuity Loan Scheme Unemployed People in the Bihar can take the loan up to 50 lakh at low interest rate to start the business and startup तो जो अल्प संख्यक रिन योजना है इसमें बिहार में जो बिरोजगार लोग हैं उनको विफसाय और start-up शुरू करने के लिए कम ब्याजदर पर 50 lakh तक का रिन ले सकते हैं Third is Applicants A should be between 18 years to 40 years अवेदक की उमर 18 साल से 40 साल के बीच में होनी चाहिए तो आप सभी के options हैं A 1 and 2 only B 2 and 3 only C 3 and 4 only and D 1, 2 and 3 only E none of the above more than one of the above So try to give your answer अपना answer दीजे सभी Answer है D option 1, 2 and 3 only तो यहाँ पर all statements जो हैं वो गलत हैं तो देख लेते हैं क्या गलत हैं इसमें तो फर्स statement में जो अलप संख्या लोन स्कीम है इसके तहत 25 करोड के fund को बढ़ा कर इस साल 100 करोड करने के लिए फैसला लिया गया तो यहां 25 करोड की जगा 25 करोड आ जाएगा और 1000 करोड की जगा क्या आ जाएगा 100 करोड आ जाएगा तो जिससे जो अलप संख्या ग्यूवाएं उनको रोजगार के लिए कर्ष दिया जा सकें सेकिंड जो स्टेट्मेंट है उसमें जो अलप संख्या लोन स्कीम है बिहार में वो बियरोजगार लोग विवसाओं और स्टार्ट अप को शुरू करने के लिए पांच लाग तक कर रिंड कम ब्याज़दर पर ले सकते हैं तो पचास लाग की जगा पांच लाग आ जाएगा थर्ड स्टेट्मेंट में जो एप्लिकेंट्स हैं जो अवेदक हैं उनकी आयू अठारा वर्ष से पचास वर्ष के बीच में होनी चाहिए तो एटीन येर्स फोटी की जगा क्या जाएगा 18 साल से पचास वर्ष तो जो अवेदक को बिहार राज्य है उन्हें जिले का निवासी होना चाहिए उस जिले का जहां पर वो अपना रोजगार खोलना चाहते हैं दूसरा स्कीम के इस योजना के तहत मिलने वाला जो रिंड है उसकी राशी स सब रोजगार बिहार राजे में ही शुरू करना होगा और किसी राजे में नहीं कर सकते हैं तो इस रोजगां के तह जो रिंड है उसके लिए अवेदक का बिरोजगार होना अनिवारिय है वो और कहीं वर्ष नहीं करना चाहिए प्रशांत समू के लिए संयुक्त राश्ट्र अंतराश्ट्रे विधी अयोग के लिए किस भारते को चुना गया है ओप्शन्स आर ए उर्जित पटे बी बिमल पटे सी रगुराम राजन और डी केलार सत्यार्थी ए नन अफ दी अबब मोर देन वन अफ दी अबब आंसर है इसका बी ओप्शन तो जो प्रोफेसर बिमल पटेल है इनको इलेक्ट किया गया है इंटरनेशनल लो कमिशन में for the year of five years तो पांच साल के लिए इनको इलेक्ट किया गया है तो टम भी आपको याद रखने है तो इनकी टम जो है वो एक जनवरी 2023 से स्टार्ट होगी फर्स जनवरी 2023 से भारते नो सेना ने कलवरी शोफेन की पंडूपी पर्योजना 85 के तहत अ पनी चोछी सकूर्पी शोफेनी की पंडूपी को कमिशन किया गया है अपना आंसर दीजे कमेंट सेक्षिन में आंसर इस डी ओप्षिन आइनस वेला डिटेल्स देख लेते हैं जो आइनस कलवरी है वो फर्स्ट सिक्स स्कॉर्पिंग क्लास सम्मेरीन है जो बिल्ट हुई थी अंडर दा प्रोजेक्ट 75 और इस सम्मेरीन को कमीशन के आ गया था 14 दिसंबर 2017 को सेकिंड जो है वो है आइनस खंदेरी 2019 में हुई थी खरन जो है वो 2021 में हुए वेला 25 नुवंबर 2021 को इशन की गई हैं अंडर दा प्रोजेक्ट 75 प्रोजेन नंबर 38 विच वन अफ फॉलिंग पेर्स ऑफ पद्म श्री रेसिपेंट्स ऑफ बिहार इस नोट करेक्टली मैश ओप्शन सारे श्रीमती मृदुला सिना पोस्थुमस फोर दे लिटरेचर एड़ुकेशन बी श्रीमती दुलारी देवी आठ सी डॉक्टर दिलि मैच सेलेक्ट करने है त्राइट गिव यर आंसर इस यह ओप्शन नन अफ दी अबव तो इसमें सभी करेक्ट है सभी को 2022 के लिए अगर पूचा जागा पद्म श्री अबोर्ट बिहार से किनको मिला है तो आपको याद रखने है जो श्री साइबल गुपता है इनको 2022 में ल इसमें को श्री नंबर 39 विच फॉलिंग स्टेटमें इसार करेक्ट रिगार्डिंग दा बिहार मुख्यमंत्री सेस्टी सिविल सेवा प्रोचाहन योजना ऑप्शन सारे स्टेट गुवर्मेंट बिहार अनूंस अपनेंशल एसिस्टेंस अव रुपी तो लाग तो एलिग Is the state government of Bihar announced financial assistance of rupee 10,000 to eligible candidate for passing the primary level examination of UPSC and 15,000 for the primary level examination of BPSC. C is state government announced financial assistance of rupee 50,000 to eligible candidate for primary level of examination of UPSC and 10,000 for passing the primary level examination of BPSC. D option is state government of Bihar announced financial assistance of rupee 1000 to eligible candidate for passing the primary level examination of UPSC and 500 for passing the primary level examination of PPSC E none of the above more than one of the above तो आपको इसमें से correct statement select करनी है try to give your answer answer is E option none of the above तो इसमें से कोई भी statement correct नहीं है because the state government of Bihar है उन्होंने financial assistance announce किया है rupee 1 lakh का जो भी eligible candidate pass करेंगे preliminary examination of UPSC और 50,000 rupees दिया जाएगा जो primary level of examination BPSC का जो preliminary exam है उसको pass करेंगे तो 1 lakh or 50,000 is the correct amount to be given version number 40 what is the rank of Bihar in the state ranking of Swachya Surveikshan 2021 among the states having more than 100 municipal bodies 100 से अधिक नगर निकायो वाले राजे से Swachya Surveikshan 2021 की राजे ranking में बिहार का स्थान क्या है options है A second, B 7, C 13 and D 19 E none of the above, more than one of the above so try to give you an answer this is very important question ये exam में जरूर आएगा answer is C option 13 तो आपको ranking याद रखने है Swachya Surveikshan 2021 की बिहार की rank 13 है with more than 100 municipal bodies है जो इसमें count की गई है उसमें से जो गया district है उसकी rank है 289th out of 659th district in the country question number 41 RBI Monetary Policy Committee has projected India's real GDP growth to be how much percentage in the fiscal year 2022-23 RBI की मौद्रिक निती समीती ने वित्यवर्ष 2022-23 में भारत की वास्तिविक GDP वृद्धी का कितना परतीशत होने का अनुमान लगाया है options are A 7.2% B 6.2% C 5.2% D 3.2% E none of the above more than one of the above so try to give your answer अपना answer दीजे comment section में answer is A option 7.2% so जो RBI monetary policy committee है उसने project किया है कि इंडिया का जो real GDP growth है वो 7.2% होना चाहिए कौन से fiscal year के लिए 2022-23 के लिए committee ने जो रैपोर reverse रैपोर रैपोर रेट है वो unchanged रखे हैं change नहीं हो है वो कितने हैं 4% है और जो CPI inflation है वो 5.7% है question number 42 recently India and which countries ministry of federal affair signed 3 MOU for the construction of school health post and irrigation project हाली में भारत और किस देश ने संगिय मामलों के मंत्राले ने school स्वास्थे post और सिंचाई परियोजनाओं के निर्मान के लिए तीन समजोतों पर हस्ताक्षर किये है options are A. भुटान B. शिलंका C. नेपाल D. माल्दिव and E. नन अफ दी अबब more than one of the above so try to give your answer अपना answer दीजिए answer is C. उप्शन नेपाल इंडिया और ministry of federal affair of नेपाल है उन्होंने 3 memorandum of understanding को sign किया है किस के लिए construction of school के लिए health post के लिए और irrigation projects के लिए नेपाल में तो जो ये M. U है ये sign किये गए with the Doohun rule municipality of डर्चुला जिसमें construction किया जाएगा जो जन विकास secondary school है उससे related तो ये municipality से related है इसलिए question बहुत important है ये exam में आ सकता है question number 43 recently which state government has constituted a gram in विकास board for the development of ruler reason हाली में किस राज्य सरकार ने gram in क्षेतर के विकास के लिए gram in विकास board का गठन किया है options are A. Bihar B. Uttapadesh C. Delhi and D. Haryana E. None of the above more than one of the above so try to give your answer अपना answer दीजे सभी answer is C. Option Delhi so Delhi government ने gram in विकास board को constitute किया है किस के लिए development of Delhi's ruler reason के लिए question number 44 recently which nation Supreme Court has restored its national assembly and directed the holding of no trust vote हाली में किस देश के सरवोच नियाले ने अपनी national assembly को बहाल किया है और अविश्वाश मत रखने का निर्देश दिया है options है in financial year of 2022 वित्यवर्श 2022 में भारत का क्रिशी निर्यात कितने अरब को पार कर अपने उच्चितम सर को छूग गया है options है किया है 19.92 परसंट ग्रों किया है परसंट ग्रों किया है 2022 is options है A. आर प्लैनेट आर हेल्थ B. बिल्ड अ फेरियर हाल्दियर वर्ल्ड फोर अव्रिवन C. तू सपोर्ट नर्सिस अं मिडवाइव D. उनिवर्सल हेल्थ कवरेज अव्रिवन अव्रिवियर E. नन अफ दी अबब more than one of the above So, try to give your answer अपना answer दीजिये सभी Answer है A. आर प्लैनेट आर हेल्थ तो थीम आपको याद रखने है हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ है और यह जो थीम है यह 2022 के लिए है 2021 की थीम भी आपको याद रखने है वो है A. अफेरर, हाल्दियर and world for the everyone Question No. 47 Recently, which country is planning to introduce a new $100 note its highest paper currency domination The bill, however, is just enough to buy a loaf of bread It will be worth $0.690 in US currency हाली में कौन सा देश अपने उच्छितम कागजी मुद्रा वर्चस वाले $100 की नए नोट को पेश करने की ओजना बना रहा है Option है A. South Africa B. Jimbabwe C. Argentina and D. Mexico E. None of the above more than one of the above So, सभी अपना आँसर दीजे main comment section में Answer is का B. Option Jimbabwe Option No. 48 Recently, Indian economy has been projected to grow by how much percent in the current fiscal as per Asian development bank हाली में A.I. विकास बैंक के अनुसार भारतिय अर्थ विवस्था के चालू वित्य वर्ष में कितने परतीशत बढ़ने का अनुमान लगाए गया है Options है A. 3.2% B. 4.9% C. 6.1% and D. 7.5% E. None of the above More than one of the above So, try to give your answer अपना आसर दीजिए Answer is का D. Option 7.5% तो जो Asian Development Bank है उसने इनफोर्म किया है कि जो इंडियन economy है वो ग्रोव करेगी 7.5% इन दा करेंट फैनेंशल यर और जो ग्रोथ है वो expected है कि accelerate करेंगी 8% 2023-24 के लिए Question No.49 Recently in the news Temple 360 is a digital platform that will enable the devotees to visit or to do online दर्शन of which of the following हाली में खबरों में Temple 360 एक digital platform है जो भक्तों को कौन से online दर्शन या दर्शन करने में सक्षम करेगा Options आर A. Maa वैशनो धाम B. नलंदा उनिवर्स्टी और बोद गया C. काजमहल D. 12 जोतिरिंगा और चार धाम E. नन अवदी अबब more than one of the above So try to give you an answer सभी अपना आँशन दीजिए Answer is D. Option 12 जोतिरिंगा और चार धाम Temple 360 एक digital platform है जिसमें जो devotees हैं भक्ते हैं वो विजिट कर सकते हैं Online दर्शन कर सकते हैं जो 12 जोतिरिंगा और चार धाम है किसी भी location ओफ इंडिया से तो जो ये पोर्टल है ये इसमें लाइव कैमरा प्रोवाइड किये जाएंगे जो फीड़ अप किये गए है टैंपल के अंदर और जो ये पोर्टल है ये अलोग करेगा डिवोटीस को कि वो ERT भी परफॉर्म कर सकते हैं फ्रोम देस पोर्टल लास्ट कोश्चिन अफ टुडेइ सूपर टैसीरिस कोश्चिन नमबर फिफ्टी विज स्टेट गवर्वर्मेंट इस प्लानिंग टू इंपलिमेंट हिम प्रहारी स्कीम इन दा बोर्डर एरियास कौनसी राज्य सरकार सीमा वर्तिक शेत्रों में हिम प्रहारी योजना लागू करने की योजना बना रही है ओप्शन्स आर A. हिमाच्रपदेश B. उत्राखन C. बिहार D. जारखन E. नन अवद अबब मोड़न वन अवद अबब सबी अपने आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए आंसर इस B. उत्राखन तो उत्राखन में हिम प्रहारी स्कीम जो है ये एक सर्विसमेन और यंग्स्टर्स के लिए प्रोवाइट की जारी है इस स्कीम का एम है कि उनको स्टॉप किया जाएगा कि वो माइग्रेट ना करें स्टेट से अधर स्टेट के अंदर तो उनकी माइग्रेशन को रोकने के लिए ये स्कीम जो है लागू की गई है बॉडर एरियास में आज हमने बहुत इंपोर्टेंट के लिए बिकोज यहां पर स्कीम सारी कवर होगी है तो यह सभी इंपोर्टेंट कोश्चन है आप इसको बार-बार रिवाइज कीजिए और कोई भी कोश्चन आपका एक्जाम में ना चुटे इसलिए हम आपको इंपोर्टेंट कोश्चन प्रवाइड करते हैं अब इतक हमने सुपर टेस्स सीरीज के 1-18 सीरीज को कम्प्लीट कर लिया है और थियोरी सीरीज के 1-11 सीरीज को कम्प्लीट कर लिया गया है जिसमें आपका more than 60% स्लेबस कवर हो गया पेपर 2 के लिए तो आप सभी को अगर लग रहा है कि स्लेबस कवर नी होगा टाइमली तो आपका स्लेबस जो है वो एक्जाम डेट अनाउंस होने तक कवर हो जाएगा और सुपर टेस्स सीरीज के तुरू आपके पेपर 1 की स्लेबस के भी कोश्चन कवर हो जाएगे तो आप सभी को कंटिनुजली वीडियो को देखना है और जो एक्स्पिनिशन हम वीडियो में प्रोवाइड करते हैं वो भी बहुत इंपोर्टन है वहां से भी कोश्चन आ स सकते हैं तो वीडियो को ध्यान से सुनियों सभी चीजों को रिवाइज करते रहें और कोई भी डाउट हो थियूरी सीरीज से रिलेटेड या कॉंसेप्स रिलेटेड आप हमसे इमेल आडी कमेंट सेक्शन या फिर इंस्टाग्राम के थ्रू पूट कर सकते हैं तो और नेक करते रहना है तो आप सभी जो है ऐसे ही लगकर के मैनत करिए और हमें जाद से सपोर्ट कीजिए जैसे हम आपको टाइमली सभी वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं जो भी क्लासिस का टाइमिंग है वह एट पीए में हमारा एक ही चैनल है एस्प्रेंट ड्रीम सीरीज से ना आपको फूल रिवीजन करनी है और अपने सारे स्लेबस को टाइमली कवर करना है आपको एकजाम के टाइम तक कोई भी प्रोब्लम ना हो और आप इसली सारा स्लेबस कवर कर सके और रिवाइज कर सके तो न्यू वीडियो के साथ मिलते हैं जल्दी थैक्स वोचिंग दिस व